भारतीय सेना दिवस के इस महान पर्व पर सेना के सभी सिपाहियों को, सेना से जुड़े समस्त लोगों को, सभी देश प्रेमियों को, सभी देशवासियों को मेरा हार्दिक अभिनंदन। जैसा कि मैं हर एक पर्व को, कैलेंडर के हर एक महत्वपूर्ण तारीख को, हर एक अहम घटना को अपने चैनल के माध्यम से, अपने कविताओं के माध्यम से, अपने विचारों के माध्यम से उस दिन को मैं मनाता हूँ, तो उसी क्रम में आज भारतीय सेना दिवस के इस महान पर्व पर मेरी एक दुस्साहस दुस्साहस वो ये कि वीर रस का एक कविता, देशभक्ति का एक गीत गाने का दुस्साहस। और दुस्साहस इसलिए भी क्योंकि ना तो मुझे संगीत का कोई समझ है, ना सुर ताल लय की कोई समझ है। फिर भी जैसे कि किसी की आवाज़ अच्छी हो या ना हो, कैसे एक भारतीय पूरे अभिमान के साथ, निष्ठा के साथ, समर्पण के साथ नेशनल एंथम को गाता है, तो वहीं से प्रेरणा पाते हुए आज मेरी ये कोशिश कि वीर रस की एक गीत, एक देशभक्ति की कविता आप लोगों के साथ साझा करने की। और गीत और कविता का शीर्षक है है नमन उनको, जिनको कि डॉक्टर कुमार विश्वास साहब ने लिखा है और उन्होंने ही अपने मधुर स्वर में इस कविता, इस गीत को आवाज़ भी जी दी है। तो उसे दोहराने की मेरी एक छोटी सी कोशिश, मैं ज़रूर आप लोगों का इसमें साथ चाहूँगा। है नमन उनको कि जो इस देह को अमरत्व देकर इस जगत में शौर्य की जीवित कहानी हो गए हैं। है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं। है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय। और आगे डॉक्टर कुमार विश्वास साहब लिखते हैं कि कैसे एक सिपाही कितने संबंधों से जुड़ा होता है, अपने पिता के साथ, अपने माता के साथ, अपने बहन के साथ, अपने बच्चों, अपनी बेटी के साथ, अपनी स्त्री के साथ, और कैसे उसका जो सबसे बड़ा संबंध अपने देश के साथ होता है, तो अपनी भारत माता, अपने देश अपनी जन्मभूमि के साथ उसका जो संबंध है, उस संबंध, उस रिश्ते को निभाने के लिए कैसे अपने सारे राते, नाते, रिश्ते वो पीछे छोड़कर आता है, उन्हीं बातों को बयां करते हुए डॉक्टर साहब, डॉक्टर कुमार विश्वास साहब आगे लिखते हैं कि पिता जिसके रक्त ने उज्जवल किया कुलवंश माथा, माँ वही जो दूध से इस देश की रज तौल आई। बहन जिसने सावनों में भर लिया पतझड़ स्वयं ही, हाथ ना उलझे कलाई से वो राखी खोल लाई। बेटियाँ जो लोरियों में भी प्रभाती सुन रही थी, पिता तुम पर गर्व है चुपचाप जाकर बोल आए। आज तक हिंदुस्तान के किसी कैमरे ने शहीद के किसी पिता को रोते हुए नहीं देखा है। ये हिंदुस्तान की तिरंगे की ताकत है। पिता तुम पर गर्व है चुपचाप जाकर बोल आए। प्रिया जिसकी चूड़ियों में सितारे से टूटते थे, मांग का सिंदूर देकर वो उजाले मोल लाए। है नमन उस देहरी को जहाँ तुम खेले कन्हैया, है नमन उस देहरी को जहाँ तुम खेले कन्हैया। घर तुम्हारे परम तप की राजधानी हो गए हैं। है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय। और आगे की पंक्तियों में कुमार विश्वास साहब लिखते हैं कि कैसे विश्व विजेता सिकंदर को हमने क्षमा करके, माफ़ करके उसे उसके देश लौटा दिया। कि हमने लौटा ए सिकंदर, सर झुकाए मात खाए, हमसे भिड़ते हैं वे जिनका मंधरा से भर गया है। वो घाटी में क्या कहते हैं कि अगर आप दहशतगर्द फैलाओगे तो आपको जन्नत मिलेगा, तो लो हम आपको नर्क भेज रहे हैं, पहुंचो आप नर्क। कि हमने लौटाए सिकंदर, सर झुकाए मात खाए, हमसे भिड़ते हैं वे जिनका मंधरा से भर गया है। नर्क में तुम पूछना अपने बुजुर्गों से कभी भी, उनके माथे पर हमारे ठोकरों का ही बयां है।
सिंह के दांतों से गिनती सीखने वालों के आगे शीश देने की कला में क्या अजब है, क्या नया है। जूझना यमराज से आदत पुरानी है हमारी, उत्तरों की खोज में फिर एक नचिकेता गया है। उत्तरों की खोज में फिर एक नचिकेता गया है। है नमन उनको कि जिनके अग्नि से हारा प्रभंजन, है नमन उनको कि जिनके अग्नि से हारा दिवाकर, काल को तुक दिन के आगे पानी पानी हो गए हैं। स्वर्ग में जब कोई शहीद पहुंचता होगा तो भगवान भी कहते हैं, चलो जश्न मनाते हैं, हमारे पास आज हीरो आया है। है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय, है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय, जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं। है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय। तो ये आज मेरी एक कोशिश थी भारतीय सेना दिवस पर एक गीत गाने की, एक कविता गाने की, जो कि मैंने अपनी ओर से अपने तरीके से आज पहली बार ऐसा हुआ कि एक गीत को मैंने एक वीरस की कविता भारतीय सेना दिवस पर सभी सेना फौज में जो अपनी करियर बनाना चाहते हैं, फ़ौज का हिस्सा बनाना चाहते हैं, उनको जो एनडीए के माध्यम से फ़ौज जो है वो ज्वाइन करना चाहते हैं, उन लोगों उन लोगों को मेरी ओर से एक छोटा सा भेंट। जय हिंद जय हिंद।